बात है आप देखिए रांची में ही दो दो तीन तीन इंटरनेशनल स्टेडियम है।
क्योंकि बिहार से अलग झारखंड हुआ है।
हाँ झारखंड अलग हुआ उन्होंने अपना इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर लिया।
हम्म
रांची में दो या तीन इंटरनेशनल स्टेडियम है।
हम्म
आप
हम लोग के स्टेडियम उस लेवल का नहीं मिल रहा। हम लोग को जाना पड़ता बाहर, समझ रहे हैं ना? हम लोग का प्लेयर लोग का, हम लोग भी मिलना चाहिए अपॉर्चुनिटी कि हम लोग अच्छा दिखाएँ, करें।
हम्म
सारे देखिए आप जैसे कि गुजरात कोई भी स्टेट ले लीजिए, वहाँ के स्टेडियम देखिए बहुत अच्छा है। हम लोग के बिहार में उतना अच्छा मिलता नहीं है अपॉर्चुनिटी जो हम लोग दिखा पाए।
हम्म
मेहनत करते हैं सब कुछ करते हैं लेकिन अब आपको चलने के लिए जिस चीज़ की ज़रूरत है वो नहीं मिलेगा तो हाँ जो मेन ज़रूरत है वो इंफ्रास्ट्रक्चर वो नहीं मिलेगा तो फिर इस चलते दिक्कत आ रही है खिलाड़ियों को।
जो नीड ज़रूरत है जी सही।
दूसरी चीज़ है कि सत्ताईस साल बाद इंटरनेशनल प्लेयर्स बिहार आ रहे हैं रणजी ट्रॉफी खेलने के लिए उनको देख के थोड़ा ये जोश जगेगा अभी लेकिन मेन काम इंफ्रास्ट्रक्चर पे होना है।
रंजीत जी जी।
जब तक इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप नहीं होगा अच्छे ग्राउंड डेवलप नहीं होंगे तब तक बहुत मुश्किल है खिलाड़ियों का पथ आगे।
हम्म
वो।
सीनियर भैया लोग गए हैं।
यहाँ से मुजफ्फरपुर से कौन से गए हैं भैया?
मुजफ्फरपुर रविशंकर भैया फास्ट बॉलर है।
फास्ट बॉल बॉलिंग के तौर पे गए हैं बॉलर के तौर पे।
जी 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 जी, बहुत अच्छा है भैया।
समझिए कि मुजफ्फरपुर से रविशंकर जी गए हैं खेलने रणजी ट्रॉफी में। आज हम आप पहुँचे हैं मुजफ्फरपुर में। सत्ताईस साल बाद बिहार में रणजी ट्रॉफी खेला गया है। बिहार के युवा खिलाड़ी से जानेंगे कि बिहार के लिए गौरव की बात है रणजी ट्रॉफी खेलना। बिहार के क्रिकेट की खस्ता स्थिति देखते हुए जब है तब तो समझिए कि बिहार के युवा इंटरनेशनल खिलाड़ी पे नहीं पहुंच पाए हैं। यहाँ से जानेंगे कि आपका पहले शुभ नाम क्या हुआ।
मेरा नाम आयुष राज हुआ।
कल रणजी ट्रॉफी सत्ताईस साल बाद बिहार में खेला गया, कैसा महसूस आपको लग रहा है?
जी जी। बहुत अच्छा लग रहा है। एक तो आप बड़े टीम में मुंबई है उनके साथ सत्ताईस साल बाद और अपने बिहार स्टेडियम में खेला जा रहा है पटना मोइनुल हक में।
हम्म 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 जी जी।
बहुत लोग का भीड़ थे वहाँ, दर्शक लोग बहुत आए थे।
पूरे बिहार में हाई जोश के तरह खेला जा रहा है कि क्योंकि बहुत दिन के बाद बिहार में रणजी ट्रॉफी खेला गया है।
हाँ हाई जोश के साथ खेला गया था। जी जी, हम लोग बहुत खुश हैं। हम लोग सारे प्लेयर मतलब होता है ना कि चलेंगे मिल देखने जाएंगे, बहुत कोई गए हैं, हम लोग के सीनियर भैया लोग गए हैं।
हम्म हम्म, यहाँ से मुजफ्फरपुर से कौन से गए हैं भैया?
मुजफ्फरपुर रविशंकर भैया फास्ट बॉलर है।
फास्ट बॉल बॉलिंग के तौर पे गए हैं बॉलर के तौर पे।
जी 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 जी, बहुत अच्छा है भैया।
समझिए कि मुजफ्फरपुर से रविशंकर जी गए हैं खेलने रणजी ट्रॉफी में। और अब क्या कहना, सरकार से आप लोग का क्या मांग होना चाहिए?
हम लोग को यही बस सरकार से एक विनती है, हम लोग के हाथ जोड़ के विनती करते हैं सारे प्लेयर लोग, क्योंकि हम लोग के स्टेडियम उस लेवल का नहीं मिल रहा, हम लोग को जाना पड़ता बाहर, समझ रहे हैं ना?
हम्म
हम लोग का प्लेयर लोग का, हम लोग भी मिलना चाहिए अपॉर्चुनिटी कि हम लोग अच्छा दिखाएँ करें।
हम्म
सारे देखिए आप जैसे कि गुजरात कोई भी स्टेट ले लीजिए, वहाँ के स्टेडियम देखिए बहुत अच्छा है। हम लोग के बिहार में उतना अच्छा मिलता नहीं है अपॉर्चुनिटी जो हम लोग दिखा पाएँ।
हम्म
आप देख लीजिए मोइनुल हक स्टेडियम एक वही है जो हम लोग मतलब वो हाँ उतना हाँ लेकिन वो नहीं बोल सकता हूँ कि हाँ इंटरनेशनल के लिए नहीं है वो वो भी स्टेट के लिए है।
वो भी उतना अच्छा नहीं, वो भी उतना अच्छा नहीं है इंटरनेशनल खिलाड़ी खेलने के लिए। जी। हम्म हम्म
जैसे कि वहाँ बड़े प्लेयर आए हैं, हम लोग अजिंक्य रहाणे इंडिया के पास्ट रह चुके हैं, वो भी बहुत अच्छे प्लेयर हो चुका है वो।
जी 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 जी। हाँ, इंटरनेशनल खिलाड़ी भी बहुत सारे आए हैं, लेकिन खस्ता स्टेडियम को देखकर वो लोग भी कह रहे हैं कि बिहार बिहार का ये स्थिति है स्टेडियम का।
जी जी हाँ पीछे बैक हो गया है। तो यही सरकार को देखना चाहिए इस चीज़ पर। हम लोग तो बस उन लोग से विनती करेंगे, आग्रह करेंगे कि सरकार देखे स्पोर्ट्स पर्सन के लिए भी।
हम्म हम्म।
हम लोग भी बहुत मेहनत करते हैं, बा, बाकी भी सब कुछ करते हैं।
देखो, बिहार के जितने युवा दूसरे स्टेट के खिलाड़ी सब जितना मेहनत करते हैं उतना बिहार के युवा भी, बिहार के खिलाड़ी मेहनत करते हैं, लेकिन बिहार के अपॉर्चुनिटी क्यों नहीं मिल पाता है?
जी करता है, इक्वल करते हैं मेहनत। यही रीज़न है बाबू। तो हम लोग क्या बताएं, हम लोग तो खुद मेहनत से बाद हम लोग एक मेहनत करते हैं, स्मार्ट वर्क हार्ड वर्क सब करते हैं, लेकिन ऊपर वाले अब देखिए ऊपर वाले क्या करते हैं हम लोग के साथ और ज़्यादा तो मैं यही कहूँगा कि मेरे सरकार जो भी है उनसे मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि हम लोग को अच्छा खासा मिले और टर्फ विकेट ये सब मिले जगह हर जगह ग्राउंड में और भी देख लीजिए भैया लोग के।
चलिए और खिलाड़ी से हम्म, हम्म, और खिलाड़ी से हम जानना चाहेंगे क्या महसूस लग रहा है कि रणजी ट्रॉफी सत्ताईस साल बाद बिहार में खेला जा रहा है?
बहुत अच्छा लग रहा है हम लोग को बहुत अच्छा लग रहा है हम लोग को।
हाँ? बहुत अच्छा लग रहा है। सरकार से आप लोग का क्या मांग होना चाहिए?
हम लोग का बस यही मांग है कि जो स्टेडियम है उसको अच्छा से रिपेयर करा के अच्छा ढंग से बना दिया जाए क्योंकि वहाँ का जो स्टेडियम का हाल है वो अच्छा नहीं है।
हम्म हम्म हम्म।
वहाँ पर मैच देखने लायक भी उतना उपस्थिति नहीं है देखने लायक।
ये तो बिहार को खिलाड़ी की अपॉर्चुनिटी नहीं मिल पाता है इसके लिए आप क्या कहना चाहिएगा?
बिहार के सरकार से हम लोग रिक्वेस्ट कर रहे हैं सारे खिलाड़ी कि हम लोग को उतना अपॉर्चुनिटी दिया जाए कि हम लोग का प्लेयर खेल के कुछ आगे जाए।
बिहार के खिलाड़ी को अपॉर्चुनिटी क्यों नहीं मिल पाता भैया?
यहाँ मेन इंफ्रास्ट्रक्चर का अभाव, अभाव है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप नहीं है।
हम्म हम्म हम्म। जी जी।
अब स्टेडियम के नाम पे एक मोइनुल हक है, टर्फ विकेट नहीं है जिसमें इंटरनेशनल क्रिकेट होता है।
हम्म हम्म।
तो और दूसरी चीज़ है कि सत्ताईस साल बाद इंटरनेशनल प्लेयर्स बिहार आ रहे हैं रणजी ट्रॉफी खेलने के लिए, उनको देख के थोड़ा ये जोश जगेगा अभी।
रणजीत जी जी।
लेकिन मेन काम इंफ्रास्ट्रक्चर पे होना है। जब तक इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप नहीं होगा, अच्छे ग्राउंड डेवलप नहीं होंगे, तब तक बहुत मुश्किल है खिलाड़ियों का पथ आगे।
हम्म हम्म।
वो मेहनत करते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन अब आपको चलने के लिए जिस चीज़ की ज़रूरत है वो नहीं मिलेगा तो हाँ, जो मेन ज़रूरत है वो इंफ्रास्ट्रक्चर वो नहीं मिलेगा तो फिर इस चलते दिक्कत आ रही है खिलाड़ियों को।
जो नीड ज़रूरत है जी सही। हम्म।
मेहनत हो रहा है, लेकिन जब तक ये सरकार से, चाहे डिपार्टमेंट से या कॉलेज से, किसी भी डिपार्टमेंट से, जब तक इनको इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं मिलेगा तब तक इनकी इनकी डगर कठिन ही रहेगी।
मतलब बिहार में खेलने इंटरनेशनल खिलाड़ी सब है तो वो स्टेडियम देख के कहा कि हम नहीं खेल पाएँगे इस स्टेडियम में।
हाँ, वो है ही। अभी जैसे हमारे आए हैं, क्या नाम, अजिंक्य रहाणे आए, उन्होंने बैकआउट कर लिया, जबकि वो कप्तान थे मुंबई के, फिर भी उन्होंने बैकआउट कर लिया।
अजिंक्य रहाणे। जी।
हो सकता है उनको उस स्टैंडर्ड का स्टेडियम नहीं लगा हो, क्योंकि वो लोग बहुत बहुत ही उमदा लेवल के ग्राउंड में खेलते हैं।
इंटरनेशनल खिलाड़ी वो लोग हैं।
हाँ, वो लोग बहुत उमदा लेवल के ग्राउंड में खेलते हैं, उनका प्रैक्टिस ग्राउंड हमारे बढ़िया बढ़िया ग्राउंड से बढ़िया होता है, तो इसलिए उन्होंने बैकआउट कर लिया है, क्योंकि इंजरी का डर है, ये डर है।
जी। तो सरकार से जी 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 बिहार सरकार से आप लोग का क्या मांग होना चाहिए?
इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, ये खेल से पॉलिटिक्स को निकाल करके और इंफ्रास्ट्रक्चर पे काम हो, हमारे खिलाड़ी भी इंडिया खेलेंगे, ये हमें पूरा विश्वास है।
हम्म। क्योंकि दूसरे स्टेट का खिलाड़ी उतना ही मेहनत करता है जितना बिहार का युवा मेहनत करता है बिहार का खिलाड़ी मेहनत करता है तो दूसरे को अपॉर्चुनिटी मिल पाता है लेकिन बिहार के युवाओं को अपॉर्चुनिटी नहीं मिल पाने के कारण ये स्थिति है।
हाँ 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 हाँ, यही कारण है कि वो इन इन बेचारों को पैदल चलना है, उसको चलने के लिए मेट्रो मिला हुआ है, वो वो तेजी से बढ़ता है, उसको इंफ्रास्ट्रक्चर उस हिसाब किताब का मिला हुआ है।
हम्म। हम्म।
अब यहीं आप देखिए, ये सामने ग्राउंड है, यहाँ टर्फ विकेट नहीं है, टर्फ विकेट होता तो शायद यहाँ से भी एक दो और अच्छे खिलाड़ी निकल जाते,
माने एक दो अच्छे खिलाड़ी यहाँ से भी निकल सकते हैं बिहार के युवा अच्छे लेवल पे जा सकते हैं।
जा सकते हैं।
और आपका शुभ नाम क्या हुआ?
मेरा नाम जयप्रकाश हुआ।
मतलब बिहार जब से बिहार से झारखंड अलग हुआ झारखंड अपना है कि क्रिकेट स्टेडियम में नाम कमा लिया है क्रिकेट में लेकिन बिहार के युवा नहीं कमा पा रहे बिहार के खिलाड़ी नहीं कमा पा रहे
वहाँ साधारण सी बात है, आप देखिए रांची में ही दो दो तीन तीन इंटरनेशनल स्टेडियम है।
क्योंकि बिहार से अलग झारखंड हुआ है।
हाँ, झारखंड अलग हुआ, उन्होंने अपना इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर लिया।
हम्म
रांची में दो या तीन इंटरनेशनल स्टेडियम है, आपको जमशेदपुर में दो स्टेडियम है, अभी और एक और का निर्माण हो रहा है।
हम्म।
तो जहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर होगा वहाँ का क्रिकेट डेवलप होगा, वहाँ का हर खेल डेवलप होगा।
यहाँ के खिलाड़ी वहाँ खेलने जाते हैं।
यहाँ के वहाँ खेल के अच्छा कर रहे हैं, ईशान किशन हमारे यहाँ खिलाड़ी हैं जो अच्छा कर रहे हैं, जो इंडिया खेल रहे हैं, अनुकूल राय हमारे यहाँ खिलाड़ी हैं जो अच्छा कर रहे हैं।
लेकिन हम यही है कि उन्होंने दूसरा स्टेट पकड़ लिया, उससे बिहार का नाम नहीं हो पा रहा है।
सही बात।
बिहार में उस हिसाब किताब का लोगों में ऊर्जा नहीं आ रही है, क्योंकि उनको लगता है कि चलो झारखंड जाएंगे, वहाँ रहेंगे तब तो खेल पाएंगे। यहाँ अगर इंफ्रास्ट्रक्चर होगा तो लोगों को लगेगा घर में रह के अच्छा कर सकते हैं, तो और ज़्यादा प्रतिभाएं निकल के सामने आएंगी।
कमेंट कर जरूर बताइएगा मेरा प्रयास कैसा लगा। जय हिंद, जय भारत।